बैपसाईयों को फिर से सुरू करने के लिए पीम मोदी ने बीस अप्रेल का ही समय क्यों चुना सामने आया ये बड़ा कारण हाई गाइस मैं हुनीवा और आप तेकरे ब्रेक पास्ट मीडिया नेटवर्क दोस्तो पीम मोदी ने देश को अपने समबोधन में कहा था कि लोकटाउन जाड़ी रहने के साथ कुछ विशेश छेत्र और बैपसाईयों को इससे भी सप्रेल से जूट मिल सकती है उन्होंने सब्तहात में मुख्य मंत्रियों के साथ बात करते हुए बताया कि भारत के उज्जुल भाविस्ट के लिए जीवन और अजीवका पर ध्यान केंद्रित करना अनिवारी है क्यूंकि लोग की जिन्दगी के साथ अर्थ विवस्ता पर भी ध्यान देना बहत जरूर को ग्रीन जोन के रोप में बरगित किया जा रहा है और या पहली बार होगा जब आठी गठी वीदियों को फिर से शुरू किया जाएगा दोस्तों आप सभी के मन में ये सवाल होंगे कि आखे पीया मोदी ने आठी गठी वीदियों को शुरू करने के लिए 20 सप्रेल तक का ही समय क्यों मांगा और ये छे दिनों का ग्याप आखिर किसके लिए सरकार के एक सिर्ष अधिकारी ने कहा था कि छे दिन का अंतर या सुनिस्टित करने के लिए त्यार किया गया था कि हर कोई समझने में सक्षम हो कि लौक्टाउन से पहला कदम कैसे उठाये जाए और इसके लिए अच्छी तेयारी की जाए बैपसाई और राजिस सरकार से लेकर जिला प्रसासन सभी को त्यार करने का मौका मिले वहीं एक अन्य अधिकारी ने कहा कि जब पीम मोदी ने 24 मार्ट की साम को ताला वंदी की गोशना की ती तो उन्होंने इसका एडवांस नोटिस नहीं जाही होती इससे पीम मोदी का लॉक्टाउन का उदेश बिफल हो जाता वहीं एक अन्य अधिकारी ने कहा कि हम भी यहीं उमीद करते हैं कि जिला प्रसासन इस समय का उप्योग सुरक्षित करने के लिए भी करेगी जहां कुरोना वाइरस के अधिक मामले हैं उन छेत्रों म इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसी चैनल के साथ बने रहे हैं कि अबिद्ध कर पांद करो करें कर दो कर दो अधिक कर दो